अभी हाल ही में शहर ब्लॉक कांग्रेस के अध्यक्ष रहे मुकेश कालरा ने नई कार्यकारिणी से में मिली उपाध्यक्ष पद की जिम्मेदारी से ये कहकर इस्तीफा दे दिया कि जिला कांग्रेस अध्यक्ष अनिल चौरसिया की कार्यप्रणाली कांग्रेस विरोधी है और हम उनके साथ काम नहीं कर सकते। उनकी पोस्ट सोशल मीडिया पर भी लगातार वायरल हो रही है। गांधी भवन को किराए पर देने को लेकर उनका विरोध जग जाहिर है। विधानसभा चुनाव से पहले कांग्रेस में व्याप्त गुटबाजी आम जनता के बीच में चर्चा का विषय बन गया है। VOICE OF MP ने मुकेश कालरा से उनके जिला अध्यक्ष अनिल चौरसिया से नाराजगी पर चर्चा की। देखिए रिपोर्ट।
नमस्कार दोस्तों, आप जुड़ चुके हैं VOICE OF MP से और मैं हूं अब्दुल अली ईरानी। नीमच जिला कांग्रेस में बवाल मचा हुआ है। नई कार्यकारिणी घोषित होने के बाद गुटबाजी और खुलकर सड़कों पे आ गई है। सोशल मीडिया पे जोरदार ढंग से पोस्टवार हो रही है। मेरे साथ मौजूद है मुकेश कालरा, जिन्होंने नई कार्यकारिणी में उपाध्यक्ष बनते ही इस्तीफा दिया और इस्तीफे को सार्वजनिक कर दिया, सोशल मीडिया पे डाल दिया। उनका क्या दर्द है, किस वजह से वो क्या तक, कांग्रेस की नई कार्यकारिणी का विरोध कर रहे हैं और अनिल चौरसिया जी के खिलाफ खुलकर वो मैदान में, क्या वजह आइए बात करते हैं। सर, स्वागत है VOICE OF MP में आपका। आपने इस्तीफा दे दिया।
मैं विगत 35 वर्षों से कांग्रेस कार्यकर्ता के रूप में कांग्रेस संगठन में विभिन्न पदों पर युवा कांग्रेस, छात्र राजनीति से लेकर शहर ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में कार्य कर चुका हूं। मैंने कांग्रेस संगठन को हमेशा सर्वोपरि माना और आज भी मैं कांग्रेस के साथ हूं और कांग्रेस संगठन की सेवा एक कार्यकर्ता के रूप में निश्चित रूप से करता रहूंगा।
आपने अनिल चौरसिया की कार्यप्रणाली पे, कार्यशैली पे उंगली उठाते हुए सोशल मीडिया पे लिखा है कि इन्होंने सुपारी ले रखी कांग्रेस को डुबोने की और भारतीय जनता पार्टी को जिताने की, क्या कहेंगे?
माननीय अनिल चौरसिया वर्षों से हमारे मित्र हैं, पर जिला अध्यक्ष बनते ही उनके व्यवहार के अंदर परिवर्तन आ गया। जब गांधी हॉल किराए पर देने का मसला आया, हमने उसका खुल के विरोध किया, पर उन्होंने कुछ रुपयों की खातिर गांधी हॉल को झूले चक्री वालों को किराए पर दे दिया। सबसे पहला विरोध हमारा ये था, पर जिला अध्यक्ष जी से अनुनय विनय और बैठक के पश्चात भी वो इस मुद्दे को नहीं माने। और आपने देखा, जब हमारी प्रभारी मंत्री नूरी खान जी परसों गांधी हॉल पधारी तो हमारी महिला कांग्रेस कार्यकर्ताओं को अपनी आवश्यक सेवा निवृत्ति के लिए भी गांधी हॉल से बाहर जाना पड़ा। कांग्रेस कार्यकर्ताओं को चूंकि बैठक लंबी थी, उसके अंदर उन्हें भी कई असुविधाओं का सामना करना पड़ा, गाड़ी की पार्किंग नहीं हो सकी और उसके अलावा शहर के जो आसपास के दुकानदार थे वहां कांग्रेस जनों ने गाड़ी खड़ी करी। इस वजह से हमें उन दुकानदारों का सामना भी आ, सामना भी करना पड़ा, उनके रुख परिवर्तन का सामना करना पड़ा और उन्होंने निश्चित रूप से हमें अपनी पीड़ा बताई कि आज कांग्रेस भवन में मीटिंग के कारण हमारे व्यापार हमारा व्यापार प्रभावित हुआ है। निश्चित रूप से कहीं ना कहीं कांग्रेस को इससे हानि पहुंचती है, इसलिए हम जिला अध्यक्ष जी की कार्यशैली के खिलाफ हैं, उनकी कार्यप्रणाली ठीक नहीं है, इसलिए हम उनके साथ रहकर उपाध्यक्ष के रूप में जिला कांग्रेस की बॉडी में काम नहीं कर सकते।
सर, पहली बात तो ये है कि कांग्रेस का कार्यालय जो है उसको पहले भी बताया जा रहा है किराए पे दिया गया। दूसरी बात, मात्र इस बात के लिए कि गांधी भवन किराए पर दे दिया गया या लोगों को तकलीफ हुई, ये वजह या कोई दर्द और है आपको?
नहीं, मेरा कोई दर्द नहीं है।
सही
मैं कांग्रेस कार्यकर्ता के रूप में पहले भी काम कर चुका हूं, कांग्रेस प्रवक्ता के रूप में भी काम कर चुका हूं, ब्लॉक कांग्रेस के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में भी काम कर चुका हूं, शहर कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में भी कार्य कर चुका हूं। पूर्व में जब हमारे ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष द्वारा इस्तीफा दिया था और शहर कांग्रेस द्वारा कोई कार्यक्रम नहीं आयोजित किए जा रहे थे, मुझे पीसीसी से निर्देश मिला कि आप शहर कांग्रेस के सारे कार्यक्रम आप करें, तो हमने निश्चित रूप से आठ महीने में शहर कांग्रेस के सारे कार्यक्रम किए और अपने हिसाब से उन्हें अच्छा करने का प्रयास किया। मेरी कोई पीड़ा नहीं है, उपाध्यक्ष पद पर मैं उनके साथ रहकर काम नहीं कर सकता।
सर, ये विवाद जो है ये जाजम पर भी निपटाया जा सकता था, बंद कमरे में भी निपट सकता था। आप लोग सड़कों पर खुलकर आ गए, सोशल मीडिया पर आप लोगों ने हमला कर दिया।
निश्चित रूप से बैठक में इस विवाद को निपटाया जा सकता था, चूंकि झूले चक्री का पहला एक विवाद था जिसमें जिसे बैठक में हल कर लिया गया था, पर उनकी कार्यप्रणाली के कारण उन्होंने फिर भी वो बात नहीं मानी जो बैठक में उन्होंने सार्वजनिक रूप से पंद्रह पार्षदों के बीच में कही थी।
सर, ये झूला वाला क्या विवाद है? झूले वाली बात काफी वायरल हो रही है।
देखिए, झूला चक्री के लिए गांधी हाल को किराए पर दिया और हम नहीं चाहते थे कि गांधी हाल को किसी भी व्यक्ति को किराए पर दिया जाए, यही विवाद था हमारा, इसमें विरोध था। पर जिला अध्यक्ष जिद्दी प्रवृत्ति के कारण अपनी कार्य प्रणाली से उसे दे दे दिया गया।
ये भी आप लोगों की ओर से कहा जा रहा है कि जिला अध्यक्ष जो है खुद की राजनीति या खुद के व्यवसाय के लिए इस तरह के पद का दुरुपयोग कर रहे हैं।
नहीं हो सकता है ये, इस विषय पर मैं कुछ कहना नहीं चाहूँगा, मैं सिर्फ कांग्रेस की बात करूंगा, उनके व्यवसाय से मुझे कोई लेना देना नहीं।
सर, विधानसभा चुनाव नजदीक है, कांग्रेस ये बात कह रही है कि हमारी स्थिति अच्छी, प्रदेश में हमारी सरकार बनने जा रही है। ऐसे में इस तरह का विवाद जो आप लोग खुलकर सड़कों पर आ गया है, गुटबाजी चरम पे पहुंच रही है, नीमच जिले में कांग्रेस की क्या स्थिति बनेगी इसको लेकर कोई चिंतित नहीं है?
नहीं, गुटबाजी किसी प्रकार की नहीं है।
भाई कार्य प्रणाली से, जिला अध्यक्ष की कार्य प्रणाली से आम कार्यकर्ता नाराज है।
इसका विधानसभा चुनाव पे असर नहीं पड़ेगा?
नहीं, हमारा कांग्रेस कार्यकर्ता संगठित होकर नीमच जिले की विधानसभाओं पर अपना कार्य करेगा और निश्चित रूप से हम कमलनाथ जी के नेतृत्व में 2023 के अंदर कांग्रेस की सरकार प्रदेश में बनाएंगे।
सर, बार बार वरिष्ठों द्वारा भी दिग्विजय सिंह भी आप लोगों को ये हिदायत दे के गए कि गुटबाजी समाप्त की जाए। नूरी खान जी का भी ये जोर है, मुजीब कुरैशी की बात करें, चाहे चंद्रशेखर शर्मा की बात करें या कांग्रेस के आला जो भी नेता जयवर्धन सिंह जी आए थे, सब ने आप लोगों को इस बात के लिए कहा, लेकिन क्या उनकी बातों को हवा में उड़ा के कांग्रेसी अपनी महत्वाकांक्षाओं को लेकर लड़ाई लड़?
ये जिला अध्यक्ष को सोचना है। संगठन चलाना बहुत महत्वपूर्ण कार्य होता है। अपने कार्य प्रणाली में अगर वो बदलाव लाएंगे, निश्चित रूप से कांग्रेस कार्यकर्ता उनसे संतुष्ट होगा। बाकी दिग्विजय सिंह जी के कार्यक्रम में भी कई गलतियां हुई, जिला अध्यक्ष जी द्वारा की गई, पर हमने उसे सार्वजनिक नहीं किया, पर बार बार पुनः गलती दोहराना सार्वजनिक करने तो हमें सार्वजनिक करना पड़ा।
ये भारी भरकम कार्यकारिणी बनी है, चौसठ उपाध्यक्ष बने हैं, इसको लेकर आप क्या कहेंगे?
अभी इसके अंदर और बदलाव किया जाएगा, हो सकता है ये कार्यकारिणी ढाई सौ के आसपास पहुंचे।
उनका ये कहना है कि मैंने तो केवल डाकिए का काम किया है, जो लिस्ट आई थी वहां से अनुमोदित होकर आई है कमलनाथ जी से और उसको सार्वजनिक किया।
प्रभारी मंत्री 9 तारीख को गांधी भवन आई थी, आप भी अपने कैमरे के साथ वहां उपस्थित थे, VOICE OF MP की पूरी टीम वहां उपस्थित थी। उन्होंने कहा था कि अब कोई सूची जारी नहीं की जाएगी और पूर्व में की गई सूची का में भी संशोधन होगा। उसके पश्चात भी जिला अध्यक्ष द्वारा कहीं ना कहीं सूची जारी करना निश्चित रूप से दुर्भाग्यपूर्ण है।
मुकेश कालरा जो कि कांग्रेस शहर ब्लॉक के अध्यक्ष भी रहे हैं, वो स्पष्ट तौर पे आरोप लगा रहे हैं कि अनिल जी चौरसिया जो है एक जिद्दी प्रवृत्ति के इंसान हैं और उन्होंने अपनी जिद के कारण से संगठन में जो है कहीं ना कहीं विचारों में बिखराव पैदा कर दिया है। उनके द्वारा जो खास करके गांधी भवन किराए पर दिया गया, असल मुद्दा वही है। उसके अलावा उनका ये कहना है कि हम लोगों की कोई नाराज़गी नहीं है और इस विवाद को निपटाने के लिए उनका कहना है कि हम लोग जाजम पर भी बैठे, हम लोगों ने बैठकर विचार विमर्श भी किया, उन्हें सलाह भी दी, लेकिन वो नहीं माने और उस वजह से ये बात बढ़कर सामने आई और मुझे उपाध्यक्ष पद से इस्तीफा देना पड़ा। मैं उनके साथ काम करने के लिए सहमत नहीं हूँ। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि नूरी खान जी जब आई थी तब जो लिस्ट थी उसमें किसी भी प्रकार के बदलाव की कोई बात नहीं थी, उसके बावजूद लिस्ट लेट जारी हुई है।
यही सारे कारण हैं जिसने कांग्रेस के अंदर कई तरह के विवाद पैदा कर दिए हैं। देखना यह कि विधानसभा चुनाव में जिलाध्यक्ष अनिल चौरसिया और मुकेश कालरा और इनके साथ के सभी लोग किस तरह से इस विवाद से पार पा पाते हैं और कांग्रेस को मजबूत होने का शहर में एक संदेश दे पाते हैं, देखना होगा। VOICE OF MP के लिए मेरे सहयोगी पवन राव शिंदे के साथ अब्दुल अली ईरानी।